नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं पवन और आपका स्वागत है आपके अपने channel Pavan group of agriculture में। किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में ऐसे तरीके बताएंगे जिससे आपकी धान की फसल में ज़्यादा कल्ले निकलेंगे। तो आइए देखते हैं कि ये कौन-कौन सी विधि हैं और अपने खेत में कैसे प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, जो dhan me kalle निकलने का समय होता है वो होता है 20 से 40 दिन। यह 20 से 40 दिन में जो धान होते हैं उसमें इसकी बढ़वार अच्छी होती है और कल्ले निकलते हैं। तो इसी समय हमको जो तरीके अपनाना है वो 20 से 40 दिन में ही अपनाना है, उसके बाद और उसके पहले नहीं अपनाना है। पहला तरीका है सही न्यूट्रिशन। सही न्यूट्रिशन मतलब किसान भाइयों, जो धान के पौधे 20 से ज़्यादा दिन के या 40 दिन तक हो जाते हैं तो उसमें क्या किया जाता है कि उसमें उसको यूरिया की ज़रूरत होती है जो कल्ले निकलने और पौधे की बढ़वार में सहायक होती है। तो किसान भाइयों, आप 20 दिन 20 से जब रोपाई के 20 दिन हो गया हो और 21 से 40 दिन के अंदर फसल हो तो आप यूरिया का एक स्प्रे, एक छिड़काव करवा दीजिए और उसके साथ साथ आप जिंक भी उसमें मिलाकर छिड़काव करा दीजिए। किसान भाइयों, अगर आप 20 से 25 दिन में यूरिया का छिड़काव करा देते हैं तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। दूसरा है किसान भाइयों कि खेत को सूखा रखना चाहिए। किसान भाइयों, अगर आपकी फसल 20 से 40 दिन का है तो उस समय फसल को बहुत ज़्यादा उसमें पानी ना रहे। खेत में लगभग 3 सेंटीमीटर के आसपास आप पानी रखें या उससे कम रखें। खेत को एकदम सूखा भी ना रखें, खेत में नमी बनी रहे और खेत में लगभग 3 सेंटीमीटर से नीचे ही पानी रहे। पानी सूखा रखने का कारण ये होता है किसान भाइयों, ये अगर ज़्यादा पानी उसमें रहता है तो क्या होता है कि जो उसमें से कल्ले निकलते हैं तो ऊपर आते आते क्या है सड़ जाते हैं, जिससे कि हमारे कल्ले नहीं निकल पाते हैं। और मेन कारण यही होता है कि उसमें कल्ले जो निकलते हैं तो पानी उनको नुकसान पहुंचाता है। तो उस समय पानी आपका 3 सेंटीमीटर से कम रखें। अगला विधि है बांस की बल्ली से पाटा लगाना। किसान भाइयों, जब पहले डायरेक्ट सोइंग होती थी तो उसमें क्या किया जाता था कि बैल लगाकर और पीछे पाटा लगाकर ऊपर एक बार 20 दिन बाद उस पर 15 से 20 दिन तक की अवधि में उस पर पाटा लगा दिया जाता था। तो क्या होता था कि उसमें क्या होता था कि धान को एक झटका लगता था, धान जो है नीचे की ओर मुड़ जाता था और झटका लगता था तो उसमें कल्ले ज़्यादा निकलते थे। तो इस समय क्या है कि आप बाँस एक ले लीजिए, दो तरफ रस्सी बांध कर और उस पर खेत जो है उसके ऊपर आपको पाटा लगा दीजिए, जिससे कि कल्ले बहुत ही अच्छा आते हैं, रिजल्ट देखने को मिला है बहुत। अगला है किसान भाई 2,4-D का स्प्रे। तो बहुत से किसान भाई कहेंगे तो ये तो खरपतवार नाशी है, ये तो घास को मारता है। तो किसान भाई, जो टू फोर डी है ये यह एक हार्मोन है। इसका अगर हम कम मात्रा में प्रयोग करें तो ये हार्मोन की तरह काम करेगा। अगर इसको ज़्यादा मात्रा में प्रयोग करते हैं तो ये घास को जो है, खरपतवार को है, ये नष्ट कर देता है। तो आपको क्या होता है, ये टू फोर डी कई फार्म में आते हैं, सोडियम साल्ट अस्सी परसेंट, एमाइन साल्ट अंठावन परसेंट, इथाइल ईस्टर अड़तीस परसेंट। तो आपको क्या किसान भाइयों की इथाइल एस्टर को अड़तीस परसेंट को ले लेना है और पंद्रह लीटर पानी में पाँच एम एल प्रति टंकी पानी आपको घोल कर आपको स्प्रे कर देना है। तो किसान भाई इसमें क्या होगा कि एक पौधे को एक झटका लगेगा जिससे कि वो कल्ले ज़्यादा निकलते हैं। तो उसमें क्या है कि जो बांस वाली बल्ली विधि था कि वो छोटे एरिया में किया जा सकता है, जिसके पास दस एकड़ बीस एकड़ ज़मीन है वो नहीं कर सकता है। तो ये टू फोर डी जो है उसका स्प्रे कर देगा तो उसमें अच्छा रहेगा। एक टंकी पानी में लगभग पाँच बिस्वा के आसपास स्प्रे होगा। अगला है कि माइक्रो न्यूट्रिएंट। किसान भाइयों, अगर आप यूरिया का स्प्रे कर रहे हैं उसके साथ अगर आप माइक्रो न्यूट्रिएंट कई कंपनियों का आता है, आपके एरिया में जो भी माइक्रो न्यूट्रिएंट मिले अच्छी कंपनी का उसको लेकर मिलाकर और जिंक और सल्फर के साथ अगर स्प्रे आप करवा छिड़काव करवा देते हैं खाद का, पहले यूरिया का, तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। अगर मैं सजेस्ट करूं तो आप आपके एरिया में बिल्लो ब्रूड क्रॉप साइंस का अगर ब्रांड दानेदार आता है तो उसका स्प्रे कर देंगे, इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। इसका अगर आप रिजल्ट देखना चाहते हैं तो मार्केट से सौ ग्राम अगर आप खरीद कर लाएँ या एक के जी खरीद कर लाएँ, अपने फसल में कुछ एरिया में छिड़क कर देख सकते हैं। अगला है सागरिका, इसको का सागरिका आपको अगर मिलता है तो इसका भी स्प्रे कर सकते हैं। इसके अलावा कई कंपनियों का, जो भी अच्छी कंपनियों का आपको मिले उसके साथ स्प्रे कर देंगे तो बहुत ही अच्छा प्लांट का ग्रोथ होता है और कल्ले अच्छा निकलते हैं। तो इन सभी विधियों का आप प्रयोग कर कर खेत में आप रोपाई के बीस से चालीस दिन में सही से खाद आप दे दें, यूरिया दे दें, खेत को सूखा रखें, बांस की बल्ली का प्रयोग करें और टोफोडी का प्रयोग करें। इन सारी विधियों का प्रयोग करके आप अपने कल्ले को और पैदावार को बढ़ा सकते हैं।